हरिओम, आप लोगों का MAYA GRAPHICS में फिर से स्वागत करते हुए आज मैं आप लोगों को bottom self locking box design के बारे में बता रहा हूँ। अभी इसके लिए क्या है, विथ साइज़ मैं आपको बता रहा हूँ। अभी एक ऐसे एक रेक्टेंगल टूल से बॉक्स ले लिया मैंने। लेने के बाद अभी क्या है, इसमें विड्थ में क्या करता हूँ, इसको एक 62 देता हूँ, 62 बाय 225 एम एम देता हूँ। जैसे अभी समझो इसके अंदर क्या है, एक टॉर्च को कैसे आप इसमें रख सकते हैं। अगर वो सेल्फ लॉकिंग है तो क्या होता है, वो उतना लोड उसका ले लेता है। और ये जो बॉक्स बनने जा रहा है इसका जो मटेरियल का थिकनेस भी थोड़ा ज़्यादा रहता है। तो अभी इसको क्या है, ऐसे एक बॉक्स लेने के बाद अभी इसको मैंने क्या किया, 62 बाय 225 का बॉक्स लिया। इसको कॉपी पेस्ट करता हूँ। कॉपी पेस्ट करके अभी मैं क्या करता हूँ, इसको एक 70 बाय विड्थ 70 दे देता हूँ। 70 दे के अभी मैं क्या करता हूँ, इन दोनों को सिलेक्ट करके आर बोल दो आप। आर बोलने से राइट में अलाइन हो गया। अभी ये जो 70 का बॉक्स है यानी ये ऊपर है, इसको सिलेक्ट करके कंट्रोल के साथ ऐसे इधर लेता हूँ तो ऐसे फ्लिप हो जाता है। ओके, अभी सेम इधर भी हमको चाहिए तो आप इसको क्या है, इन दोनों को सिलेक्ट करके कंट्रोल के साथ ऐसे लेके आपको राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करके आपको क्या है, फ्लिप हॉरिजॉन्टल करता हूँ यानी मिरर कर लेता हूँ, तो इस तरफ आ गया। यानी अभी क्या है, अपोजिट फेसेस क्या रहना चाहिए, सेम साइज रहना चाहिए। ओके, उस तरह अभी आ गया है। ओके, ये आपको समझ में आ गया। अभी इसको एक राइट में एक स्ट्रिप लेता हूँ, वो एक्चुअली गम लगाने के लिए होता है। तो इसको और एक एक ऐसे आप ऐसे एक बॉक्स ऐसे ले लेता हूँ। इधर एक छोटा साइज ले लिया मैंने। इसका साइज क्या है अभी एक, एक ट्वेंटी एम एम बोलता हूँ। ट्वेंटी एम एम लेने के बाद इस बॉक्स को सिलेक्ट करके आर बोलो आप, आर बोलने से राइट में आ गया। इसको कंट्रोल के साथ ऐसे फ्लिप कर लो आप, फ्लिप करके सिर्फ क्लिक छोड़ देना है। ओके, ये आपको समझ में आ गया। अभी इसको क्या है, गम लगते वक्त आपको क्या है, इसको ये ऐसे ऊपर नीचे हो सकता है, इसीलिए इस कॉर्नर को क्या है थोड़ा अंदर ले लेता हूँ। कन्वर्ट टू कर्व करना है इसको, कंट्रोल क्यू बोलने से कन्वर्ट टू कर्व हो गया। कन्वर्ट टू कर्व होने के बाद शेप टू लेता हूँ। इन दोनों पॉइंट को सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करके आपको क्या है, स्ट्रेच और स्केल नोड करके है, इधर इसको क्लिक करो आप। क्लिक करने के बाद ऐसे सिलेक्शन आता है। ये जो नीचे दो तीन पॉइंट है, इसमें बीच में का पॉइंट शिफ्ट के साथ ऐसे अंदर लेना है। अभी देखो, अभी कॉर्नर थोड़ा ऐसे ये हो गया। ओके, ये समझ में आ गया आपको। अभी क्या है, मुझे इसके ऊपर एक स्ट्रिप बनाना है, यानी इसका जो बॉक्स को आप जब क्लोज करते हो तो उसका दो साइड्स आता है, उस साइड को क्रिएट करता हूँ। अभी मैं इसको ऐसे ऊपर लेता हूँ, लेके ऐसे राइट क्लिक कर लेता हूँ। इस पोर्शन को थोड़ा जूम कर लो आप। सो जूम करके अभी मैं इसका जो हाइट है इसको एक थर्टी एम एम देता हूँ हाइट को।
थर्टी दिया मैंने। थर्टी देने के बाद इसको सिलेक्ट करके टी बोलता हूँ। टी बोलने से टॉप हो गया। सी बोलता हूँ तो विड्थ में सेंटर है। फिर से बाहर क्लिक करके इसको सिलेक्ट करना है। कंट्रोल के साथ ऐसे ऊपर लेता हूँ अभी, यानी फ्लिप हो रहा है। फ्लिप होने के बाद अभी इसको क्या है अराउंड एक अभी सेवन एम एम इधर तो जगह छोड़ना है मुझे, सेवन या एट एम एम ऐसी जगह छोड़ना है। तो उसके लिए अभी मैं क्या करता हूँ, इस पॉइंट को, अभी ये कॉर्नर है ना, इसको जहाँ पे आप ला के छोड़ते हो स्केल उधर जीरो हो रहा है। सो इधर से ऐसे ला के इस पॉइंट पे छोड़ता हूँ। अभी जैसे स्नैप होता है तब छोड़ देता हूँ। छोड़ने के बाद अभी स्नैप तो आपको पता है कि व्यू में स्नैप को एक्टिव रखना है, इसको एक्टिव रखने से ही स्नैप होता है। सो ऊपर से गाइडलाइन लेता हूँ, लेके अभी मैं क्या करता हूँ, एक, एक सेवन एम एम दे देता हूँ। ओके, एक सेवन एम एम पे आ गया है, इधर एक ये आ गया। तो अभी इसको अभी मैं क्या करता हूँ, इस बॉक्स को आप कन्वर्ट टू कर्व कर लो, कंट्रोल क्यू बोलो। इस लाइन पे एक डबल क्लिक करता हूँ तो एक पॉइंट बन गया। कंट्रोल के साथ इस पॉइंट को आप ऊपर लेके जाओ तो स्नैप होता है। अभी देखो इधर स्नैप नहीं हो रहा है। स्नैप क्यों नहीं हो रहा है? अभी ये गाइडलाइन को स्नैप नहीं हो रहा है। तो उसके लिए आपको क्या करना है, व्यू में आके स्नैप टू गाइडलाइंस बोलना है। तो क्या होता है अभी, अभी देखो आप कंट्रोल के साथ आप लेंगे तो ऐसे स्नैप हो गया। ओके, ये आपको समझ में आ गया। अभी इस, इस पोर्शन को क्या है, कंट्रोल के साथ ऐसे थोड़ा राइट में लेता हूँ। ओके, आपको जितना डिस्टेंस चाहिए वैसे ले सकते हैं आप। सो अभी के लिए ऐसे एक नॉर्मल डिस्टेंस ले लिया मैंने। सो अभी इधर क्या है, और एक इधर पॉइंट क्रिएट करके कंट्रोल के साथ ऐसे नीचे लेता हूँ, ऐसे एक, ऐसे एक शेप बन गया। अभी इन दोनों पॉइंट को सिलेक्ट करता हूँ। ये दोनों पॉइंट को सिलेक्ट किया मैंने। सिलेक्ट करने के बाद विंडोज़ में आता हूँ। विंडोज़ में आके आपको क्या करना है, डॉकर्स में आना है। डॉकर्स में आके इधर फिलेट करके इधर आता हूँ। इधर आने के बाद अभी क्या है, इसको इधर क्या है एक ऐसे आप रेडियस ऐसे कर्व आता है एजेस पे, तो देखो अभी इधर आपको थोड़ा छोटा सा ऐसे ये लाइन इधर दिख रहा है। तो अभी मैं इसको एक फाइव एम एम बोलता हूँ, फाइव एम एम रख के इसको अप्लाई बोल देता हूँ। तो देखो अभी ऐसे कर्व हो गया, ये आपको समझ में आ रहा है। अभी समझो मुझे ये जो इसका जो ये फ्लिप आता है वो फ्लिप सेम साइज का आता है। अभी क्या है, इस पोर्शन को एक दो एम एम जितना कट कर लेता हूँ। कट करने के लिए क्या है, ऐसे एक स्ट्रिप लेता हूँ। स्ट्रिप लेके इसका विड्थ क्या है टू एम एम रखा मैंने। टू एम एम रख के इसको अभी मैं क्या करता हूँ, इसको इस पॉइंट को जो नीचे जो पोर्शन है इस पोर्शन को आप क्या करो, दोनों पॉइंट ऐसे सिलेक्ट करो। शेप टूल से सिलेक्ट करना है, सिलेक्ट करके ऐसे ड्रैग करता हूँ तो देखो अभी ऐसे कर्व हो गया। तो अभी इसको मैं क्या करता हूँ, इसके साथ इस बॉक्स को सिलेक्ट करो, हाँ, आर और बी बोल देना। आर बोलने से राइट में आ गया, बी बोलने से बॉटम में आ गया। ओके, ये आपको समझ में आ रहा है। अभी इन दोनों को सिलेक्ट करके बैक माइनस फ्रंट बोलता हूँ। अभी देखो ये सिलेक्टेड है, शिफ्ट के साथ इसको सिलेक्ट करना है, सिलेक्ट करके बैक माइनस फ्रंट बोलता हूँ। तो देखो इतना पोर्शन कट होके गया अभी। ओके, अभी इसको कैसे ठीक करना वो मैं आगे बताऊंगा आपको। सो ये पोर्शन अभी हमारा रेडी हो गया। अभी सेम पोर्शन मुझे क्या है इधर भी चाहिए, तो अभी मैं इस पोर्शन को क्या करता हूँ, कंट्रोल के साथ इस इधर ले लो आप, राइट में लेता हूँ तो ऐसे फ्लिप हो गया। फ्लिप होने के बाद शिफ्ट के साथ इस बॉक्स को सिलेक्ट करना है, सिलेक्ट करके आर बोलता हूँ तो देखो अभी ये राइट में आ गया।
ओके, ये आपको समझ में आ गया। अभी इसको अभी मैं क्या करता हूँ, जो बीच में है इसको ऐसे ड्रैग कर लेता हूँ, इधर एक और एक, एक राइट क्लिक करता हूँ तो ये और एक एक कॉपी हो गया। ये कॉपी करने के बाद अभी मैं इसका हाइट, टोटल हाइट क्या है, एक एटी एम एम लेना है मुझे। तो अभी मैं क्या करता हूँ, हाइट में एटी बोल देता हूँ, तो एटी हो गया। तो फिर से इस बॉक्स को सिलेक्ट करके टी बोलो आप, टी बोलो, टी बोल के सी भी आप बोल सकते हैं। सो अभी इसको क्या है, कंट्रोल के साथ ऐसे लेता हूँ तो देखो अभी एग्जैक्ट इधर फ्लिप हो गया। फ्लिप होने के बाद अभी मुझे क्या करना है, इधर ऊपर का जो और एक छोटा फोल्ड होता है, सो उस फोल्ड के लिए अभी मैं क्या करता हूँ, अराउंड मुझे एक एटीन एम एम छोड़ना है। तो अभी इस पॉइंट को क्या करो आप, ऐसे ज़ीरो कर लेता हूँ, इधर ड्रैग करके अभी मैं एटीन एम एम छोड़ना है तो एटीन आप प्रेस करके इधर दे सकते हैं। देखो अभी एटीन एम एम हो गया। तो अभी एक फ्री हैंड टूल से एक लाइन लेता हूँ, इधर लाइन लेके इसको आप क्या, आपको क्या करना है, ऐसे ऊपर लेके आओ। जैसे ही लाइन पे आता है तो स्नैप हो रहा है, हाँ, हमने वो गाइडलाइन को स्नैप एक्टिव रखा है। तो इसको, इसको सिलेक्ट करके बैक माइनस फ्रंट बोलता हूँ। तो देखो अभी ये पोर्शन कट होके गया अभी। ओके, सो ये कट हो गया। सो अभी इसको कंट्रोल के बोलता हूँ तो देखो अभी ब्रेक हो गया। ओके, ये आपको समझ में आ गया। अभी ये, ये फोल्ड होने के बाद इधर थोड़ा लॉक होना चाहिए, तो उसके लिए भी अभी मैं क्या करता हूँ, इधर एक रेक्टेंगल लिया मैंने, इसको क्या करता हूँ, अभी इसको क्या है एट बाई थ्री बोलना है, एट बाई थ्री बोलो। एट बाई थ्री अगर आपको बड़ा लग रहा है तो अभी मैं क्या करता हूँ, इसका हाइट है टू एम एम कर लेता हूँ। टू एम एम करने के बाद अभी इसको क्या है, शिफ्ट के साथ इस बॉक्स को सिलेक्ट करो, टी और एल बोलो, यानी टॉप लेफ्ट में आ गया। इसको कंट्रोल के साथ ऐसे ऊपर लेना है। ओके, इतना ऊपर लेने के बाद अभी ये जो पोर्शन है, नीचे का पोर्शन है, इसके साथ इसको वेल्ड करना है। ओके, तो उससे पहले अभी मैं क्या करता हूँ, और एक एक स्ट्रिप इधर लेता हूँ, इसको कॉपी पेस्ट करो आप, कॉपी पेस्ट करके इसको सेलेक्ट करके आर बोलता हूँ। अभी ये दोनों स्ट्रिप, ये दोनों स्ट्रिप्स और क्या है, ये टोटल ये बॉक्स सेलेक्ट करके वेल्ड कर लेता हूँ, यानी सिंगल ऑब्जेक्ट हो गया। अभी देखो ये अलग है, ये अलग है। तो अभी इस पोर्शन को और इसको सिलेक्ट करके ट्रिम बोल देता हूँ, तो ये पोर्शन भी इधर कट हो गया है, ये आपको समझ में आ रहा है। तो अभी नेक्स्ट क्या है, ये दोनों कॉर्नर्स मुझे क्या है आर्क चाहिए। तो अभी फिर से क्या है, शेप टूल से ऐसे आप इसको सिलेक्ट करके ये दोनों पॉइंट आप सिलेक्ट कर लो। अभी देखो ये दोनों पॉइंट सिलेक्ट हो गया। तो इधर आप क्या करो, इस, इसको ऐसे आर्क आप बना सकते हैं। अभी देखो ये आर्क बन रहा है इधर, आपको इधर दिखाई दे रहा है। ये फिर से मैं फिलेट में कर रहा हूँ। सो इसको क्या है, अभी एक के टेन दे देता हूँ। सो टेन रख के इसको क्या है अप्लाई बोल देता हूँ। ओके, सो आपको जितना चाहिए उतना आप दे सकते हैं। सो यानी जैसे आप इंसर्ट करते हो तो वो क्या हो, एज नहीं लगता है, ठीक से इंसर्ट हो जाता है। इसीलिए इस कॉर्नर को क्या है राउंड बनाना है, आर्क जैसा बनाना है। तो अभी इसको क्या है, इतना हो गया, ये आपको समझ में आ गया। अभी ये टॉप का पोर्शन हो गया। अभी इसी तरह अब मुझे क्या करना है, अभी जो बॉटम का जो पोर्शन है उसको ऑटो लॉक होना है, अपने आप वो लॉक होना चाहिए। तो ऐसा डिज़ाइन कैसे बनाना है वो उसके बारे में बता रहा हूँ। अभी इन शिफ्ट के साथ इन सब इन चारों स्ट्रिप को सिलेक्ट करके अभी इसको ऐसे नीचे लाके इसको राइट क्लिक कर देता हूँ। राइट क्लिक करके इस पोर्शन को थोड़ा जूम कर लेता हूँ। अभी इस बॉक्स का हाइट क्या है, एक थर्टी टू एम एम देता हूँ। थर्टी टू दे के एंटर देता हूँ। एंटर दे के इसके साथ सेलेक्ट करके बी बोलना है। बी बोलने से बॉटम हो गया। इसको आप कंट्रोल के साथ ऐसे लेके आओ, लाके इधर छोड़ देता हूँ। छोड़ने के बाद अभी इस पॉइंट को ऐसे इधर लाके ऐसे ज़ीरो कर लेता हूँ। स्केल में ज़ीरो हो गया, एक्स और वाई एक्सिस में ज़ीरो हुआ। होने के बाद एक गाइडलाइन लेता हूँ, लेके अभी मैं क्या करता हूँ, माइनस ट्वेंटी बोलता हूँ। एक ट्वेंटी एम एम पे ऐसे मैंने गाइडलाइन रखा हुआ है। अभी इस बॉक्स को क्या ऐसे एक डुप्लीकेट करके इसको मैं अभी अभी इसका जो विड्थ है थर्टी एम एम देता हूँ। थर्टी एम एम देने के बाद इसको क्या है ऐसे शिफ्ट के साथ दोनों ऑब्जेक्ट सेलेक्ट करके आर बोलता हूँ तो राइट में आ गया। राइट में आने के बाद ये जो बाहर का बॉक्स है इसको कन्वर्ट टू कर्व करता हूँ। कंट्रोल क्यू बोलने से कन्वर्ट टू कर्व हो गया। सो अभी क्या है शेप टूल से इस पॉइंट को क्या है ऐसे ला के इस नोड पे इधर जैसे ही गाइडलाइन इधर ये हुआ है उधर रख देता हूँ। अभी इन दोनों ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करके वेल्ड कर देता हूँ। देखो भी ऐसा हो गया। ओके, ये समझ में आ गया आपको। अभी इसी तरह इधर भी एक लेना है तो इस बॉक्स को डिलीट कर देता हूँ। अभी इसको आप क्या करो, कंट्रोल के साथ ऐसे ले लो। जैसे ही कंट्रोल के साथ लेता हूँ तो फ्लिप हो रहा है। अभी शिफ्ट के साथ इस बॉक्स को सिलेक्ट करके सी बोलना है। सी बोलने से क्या हो गया, विड्थ में से इसमें सेंटर में आ गया। सेंटर में आने के बाद अभी देखो ये दोनों कंप्लीट हो गया। अभी ये दोनों स्ट्रिप हो गया। अभी फिर से और एक गाइडलाइन लेता हूँ। गाइडलाइन लेके मुझे क्या करना है, अभी थर्टी टू पे रखना है। थर्टी टू दे के इधर एंटर देता हूँ तो थर्टी टू पे ये गाइडलाइन आ गया। अभी क्या है, इन दोनों बॉक्स का साइज मुझे क्या करना है, फोर्टी एट करना है। तो अभी इस तरह सेलेक्ट करता हूँ। सेलेक्ट करके आप हाइट में क्या करो, फोर्टी एट दे के एंटर दे दो। यानी वो दोनों बॉक्स क्या हो गया, अभी फोर्टी एट एम एम का हाइट हो गया उनका। सो अभी इसको कंट्रोल जी बोलता हूँ। कंट्रोल जी बोलने से दोनों ग्रुप हुआ है। इसको सिलेक्ट करके इस बॉक्स को सिलेक्ट करके बी बोलता हूँ तो बॉटम में आ गया। सो फिर से एक बार बाहर क्लिक करके इसको क्या है कंट्रोल के साथ ऐसे लेता हूँ तो बाहर फ्लिप हो गया। अभी ये फोर्टी एट एम एम हाइट है इसका। सो इसको अनग्रुप कर लेता हूँ। कंट्रोल यू बोलने से अनग्रुप हो गया। सो अभी इसमें मुझे क्या करना है, अभी और एक एक स्ट्रिप लेता हूँ ऐसे। सो इसको आप क्या करो, ऐसे एक स्ट्रिप लेता हूँ। शिफ्ट के साथ आप क्या करो, ऐसे इस बॉक्स को और एक एक कॉपी कर लिया मैंने। और इसका जो विड्थ है इसको मैं ट्वेंटी एट एम एम देता हूँ। ट्वेंटी एट एम एम दिया मैंने। सो ट्वेंटी एट एम एम देने के बाद अभी ये जो बॉक्स है ओके, इस बॉक्स को कंट्रोल क्यू करता हूँ तो कन्वर्ट टू कर्व हो गया। कन्वर्ट टू कर्व करने के बाद शेप टूल से क्या है, इस पॉइंट को इधर लाना है, इस पॉइंट पे ऐसे छोड़ देता हूँ। इसको भी आप क्या करो, ऐसे लेके आओ, इस पॉइंट पे लाके छोड़ देना है। अभी क्या है, ये स्ट्रिप और ये ऑब्जेक्ट दोनों को सिलेक्ट करके आपको क्या है वेल्ड करना है। वेल्ड करने से ये सिंगल ऑब्जेक्ट हो गया। अभी इसी तरह क्या है, अभी देखो इसका जो विड्थ है हमने 28 रखा है। अभी इधर क्या करता हूँ, इसका और एक ऐसे स्ट्रिप बनाता हूँ। स्ट्रिप बना के इसको अभी मैं क्या करता हूँ, विड्थ में एक 29 बोलता हूँ। 29 प्रेस करके एंटर दे दो आप। सो अभी ये क्या हो गया, 29 हो गया। और इसका जो हाइट है इसको अभी मैं क्या कर लेता हूँ, इधर से इधर तक ऐसे ले लेता हूँ इधर। सो इस स्ट्रिप तक मैंने लिया। लेने के बाद इन दोनों को सिलेक्ट करके अभी बैक माइनस फ्रंट बोल देता हूँ। तो देखो अभी ये पोर्शन कट हो गया। अभी इधर क्या हुआ है, ट्वेंटी एट एम एम हुआ है, ये क्या है, ट्वेंटी नाइन एम एम कट हुआ है। ओके, अभी इन सब कॉर्नर्स को मुझे क्या करना है, आर्क जैसा बनाना है। तो अभी मैं क्या करता हूँ, इन सबको आप सिलेक्ट करो। सिलेक्ट करके एक ही बार आप वेल्ड भी कर सकते हैं, यानी सिंगल ऑब्जेक्ट है अभी ये। अभी क्या है, इन पॉइंट्स को सिलेक्ट करता हूँ, आपको ऐसे सिलेक्ट करना है, शिफ्ट के साथ ऐसे सिलेक्ट करो आप। अभी ये पॉइंट लेता हूँ, अभी ये जो अंदर के पोर्शन है इसको लेता हूँ, इन दोनों पॉइंट को ऐसे लेके अभी मैं क्या करता हूँ, इधर एक फाइव एम एम देता हूँ। देखो अभी फाइव एम एम दे के अभी मैं इसको क्या है अप्लाई बोल देता हूँ। तो देखो अभी ये कॉर्नर हो गया, इसको अप्लाई बोल दिया तो अभी देखो ये सब कॉर्नर ऐसे कर्व जैसा हो गया। अभी इसको आप फोल्ड करके स्क्रीजिंग होने के बाद फोल्ड करेंगे तो ये क्या है, नीचे ऐसे लॉक हो जाता है। ओके, ये आपको समझ में आ रहा है। सो देखो अभी ऐसे एक, एक आउटर डिज़ाइन हो गया। अभी इसको सब सिलेक्ट करके ऐसे बाहर लेता हूँ, राइट क्लिक करता हूँ, इसको कंट्रोल जी बोलो आप, एक ग्रुप हो गया। एक आउटर डिज़ाइन अभी क्या है, ये रेडी हो गया। ओके, सो अभी अंदर कुछ आपको डिज़ाइन करना है तो आपको क्या करना है, अभी देखो इसमें ऐसे जूम कर लेता हूँ। जूम करके अभी क्या है, कुछ ऑब्जेक्ट मुझे लाना है। तो अभी मैं क्या करता हूँ, इसको टॉर्च का बना रहा हूँ। तो अभी मैं इधर एक टॉर्च लेके आता हूँ, इंपोर्ट किया मैंने। अभी समझो ये दो टॉर्च चाहिए मुझे, तो इसको क्या है ऐसे इंपोर्ट कर लेता हूँ। सो दोनों को सिलेक्ट करके थोड़ा छोटा कर लो आप, थोड़ा छोटा कर लिया मैंने। सो इसको क्या है ऐसे एंगल देता हूँ अभी, इसको एंगल देने के बाद अभी देखो इस टॉर्च को क्या है, माउस को राइट क्लिक से होल्ड करके ऐसे ड्रैग करना है। अभी ये जो लास्ट बॉक्स है इसमें लाके पावर क्लिप करता हूँ। तो देखो अभी ऐसे पावर क्लिप हो गया। अभी इसको क्या है ऐसे, इसको भी क्या है थोड़ा एंगल देता हूँ, ऐसे स्ट्रेट कर लेता हूँ। स्ट्रेट करके इसको आप क्या करो, इसको भी पावर क्लिप कर लेता हूँ। राइट क्लिक से ऐसे लाता हूँ, सेकंड बॉक्स में पावर क्लिप कर लेता हूँ। ओके, ये आपको समझ में आ रहा है। इसको और एक बार आप क्लिक करो, क्लिक करने से पावर क्लिप ओपन हुआ।
अभी देखो कंट्रोल के साथ इधर अंदर क्लिक करो आप तो क्या है पावर क्लिप ओपन होता है। सो इसको आप एनी टाइम एडिट कर सकते हैं। ऐसे थोड़ा एंगल देता हूँ ऐसे, सो थोड़ा एंगल देके इसको थोड़ा छोटा भी कर लेता हूँ। अभी इसको क्या है ऐसे शिफ्ट के साथ आप लेंगे तो चारों तरफ से छोटा होता है, इसको थोड़ा छोटा कर लेता हूँ। और थोड़ा एंगल आपको देना है तो ऐसे आप घुमा सकते हैं ऐसे। ओके, ये आपको समझ में आ गया। सो अभी इसको इस तरफ रखता हूँ, रख के कंट्रोल के साथ बाहर क्लिक करता हूँ तो वो फिनिश हो जाएगा। ओके, आपको समझ में आ गया है। सो इसको क्या है, ओके, ये समझ में आ गया। कंट्रोल के साथ बाहर क्लिक करता हूँ तो ये फिनिश हो गया। अभी इसको भी आप क्या करो, कंट्रोल के साथ इधर क्लिक करो, क्लिक करके आपको जितना छोटा बड़ा जो करना है वो आप इसे चेंजेस आप कर सकते हैं। कंट्रोल के साथ फिर से बाहर क्लिक करता हूँ तो ये फिनिश हो गया। ओके, ये आपको समझ में आ गया। अभी इसको क्या है, कौन सा भी एक शेड दे दो आप। सो इसको अभी मैं क्या करता हूँ, एक थोड़ी देर आप होल्ड करो, इसके शेड में आता हूँ, इसमें थोड़ा होल्ड करके अभी थोड़ा डार्क कलर देता हूँ। डार्क कलर देके इसमें क्या करो आप, इसका साइज थोड़ा कम कर लेता हूँ, कॉपी पेस्ट करो, एक फाइव फाइव एम एम कम कर लेता हूँ। अभी सिक्सटी टू है तो फिफ्टी सेवन बोलता हूँ, fifty seven by two twenty बोलता हूँ। तो देखो भी ऐसा आ गया। सो इसमें क्या है, थोड़ा लाइट शेड देता हूँ इसे। ओके, अगर आप चाहे तो आप क्या है इस कॉर्नर को ऐसे शेप टूल से ऐसे क्लिक करके ऐसे कर्व भी आप कर सकते हैं। इधर जो भी आपको उसका डिटेल्स देना है वो डिटेल आप टाइप करके दे सकते हैं। ओके, अगर टाइप पे टाइप का सेटिंग्स आपको पता चलना है तो उसके लिए भी मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाया हुआ है, उस वीडियो को एंड स्क्रीन में दे, देता हूँ, उसको आप एक बार चेक कर लेना। अभी इस स्ट्रिप को और इस स्ट्रिप को दोनों को सिलेक्ट करता हूँ। सिलेक्ट करके इधर इस कलर में क्या है थोड़ी देर तक होल्ड करो आप, होल्ड करके डार्क शेड देता हूँ। देने के बाद अभी इसको क्या है दोनों स्ट्रिप सिलेक्टेड है, ट्रांसपेरेंसी टूल लेके ऐसे कंट्रोल के साथ ऐसे ड्रैग करता हूँ तो देखो अभी ये ट्रांसपेरेंसी आ रहा है। ओके, आपको जैसा चाहिए वैसे आप डिज़ाइन बना सकते हैं। अभी मेन हमारा कॉन्सेप्ट क्या है, इस साइजेस वगैरह को समझना है। सो अभी इसमें मैं क्या करता हूँ, अभी एक इसके लिए एक लोगो भी बना देता हूँ ऐसे एक। सो अभी देखो ऐसे कंट्रोल के साथ ऐसे ले रहा हूँ, एक सर्कल लिया मैंने, कंट्रोल के साथ लिया है, शिफ्ट के साथ ऐसे अंदर लेके राइट क्लिक करता हूँ। राइट क्लिक करने से क्या होता है, कॉपी होता है। सो अभी इसको क्या है कंट्रोल डी बोलता हूँ तो ये डुप्लीकेट हो रहा है। सो डुप्लीकेट होने के बाद अभी इन सबको सिलेक्ट करना है, इधर बाहर से ऐसे ट्रैक करता हूँ, इन सब सर्कल को सिलेक्ट करके अभी इसको बी बोलता हूँ तो बॉटम में आ गया। अभी इसको कंबाइन करता हूँ। कंबाइन करने से क्या होता है, जो भी ओवरलैप्ड स्पेस है उसको रिमूव कर देता है। अभी इसी शेड को दे देता हूँ फिर से मैं, थोड़ा होल्ड करके ऐसे डार्क शेड दे दिया मैंने। अभी इसके साथ इसको सी बोलता हूँ तो विड्थ में सेंटर आ गया, ये आपको समझ में आ गया।
अभी इसका क्या है, इसको सिलेक्ट करके इसका आउटलाइन निकाल देता हूँ। ओके, आउटलाइन रिमूव करने के बाद अभी समझो मुझे इस टॉर्च के बारे में कुछ चीज़ें हाईलाइट करके आपको दिखाना है, तो उसको आप हाईलाइट कैसे करेंगे उसके बारे में बता रहा हूँ। अभी एक सर्कल लेता हूँ, शिफ्ट के साथ ऐसे अंदर और एक एक सर्कल ले लो आप। सर्कल लेके ऐसे और एक एक लेता हूँ सर्कल लेके इस सर्कल को क्या है नोड के साथ इसके बीच में लाता हूँ, ऐसे लाके इधर छोड़ देता हूँ। इसको ऐसे बीच में लाके ऐसे छोड़ देता हूँ। इसके साथ आप क्या करो, इसको वेल्ड कर दो। वेल्ड करने से सिंगल ऑब्जेक्ट हो गया। सो अभी इसको अभी मैं क्या करता हूँ, इधर एक सर्कल लेता हूँ, ऐसे सर्कल लेके इस सर्कल को आप इधर ऐसे रखो। सो और एक क्या है, इसी सर्कल को क्या है इस नोड के साथ ऐसे लाके इसमें इस पॉइंट पे राइट क्लिक करता हूँ। इन दोनों को सिलेक्ट करके ग्रुप करता हूँ। ग्रुप करके इसको सिलेक्ट करके बैक माइनस फ्रंट करो तो ये पोर्शन कट होके गया अभी। सो इस पोर्शन को क्या है थोड़ा एक कौन सा भी एक शेड दे दो। अभी इसको क्या है इंटरेक्टिव फिल टूल लेता हूँ, लेके इसको क्लिक करके आप ड्रैग करो। ड्रैग करके इसको आप रेडियल बोलो। रेडियल बोलने से आर्क में आता है। इसको आप क्या करो, ऐसे ड्रैग करके ऐसे ले लो। अभी देखो थोड़ा एक वाइट पॉइंट इधर बीच में छोड़ता हूँ, तो देखो अभी ऐसे एजेस पे आपको कर्व जैसा लगता है। इस पॉइंट को आप सिलेक्ट करके इधर आप क्या है डार्क शेड आप दे सकते हैं। अभी के लिए क्या है थोड़ा मीडियम डार्क देता हूँ, तो इतना रख के अभी मैं क्या करता हूँ इधर अभी इसको क्या है एक डार्क ग्रे दे देता हूँ। ग्रे देने के बाद अभी इन सबको सिलेक्ट करके इसका जो आउटलाइन है इसको निकाल देता हूँ। सो अभी क्या है एक स्ट्रिप लेता हूँ, ऐसे ऐसे एक बॉक्स लेता हूँ, लेके इसको इसको सिलेक्ट करके ई बोलो आप। ई बोलने से क्या होता है हाइट में सेंटर होता है। स्ट्रिप और इसको सिलेक्ट करके ई बोलता हूँ तो हाइट में सेंटर हो गया। तो अभी इसको क्या है इस नोड से इधर एज तक लगाता हूँ। सो अभी इसको क्या करो आप शिफ्ट के साथ इसको वाइड करता हूँ। वाइड करते वक्त कर्सर को इस एज पे लाना है तो ऐसे नोड पे स्नैप होता है। स्नैप होने के बाद शेप टूल से इसको क्या है ऐसे ड्रैग कर लेता हूँ, तो ऐसे कर्व हो गया। सो इसको क्या है ऐसे ऐसे लेता हूँ, इसको थोड़ा ग्रे लाइट ग्रे देता हूँ। अभी लाइट ग्रे देके इसको पेज डाउन करता हूँ। जो भी आपको चीज़ हाईलाइट करके दिखाना है वो आप इधर दिखा सकते हैं। अभी के लिए इसको थोड़ा डार्क कर लिया मैंने, नहीं तो आप ब्लैक कलर दे दो। सो अभी इसको क्या है ऐसे कुछ ऑब्जेक्ट्स बनाता हूँ। अभी टॉर्च के कुछ फंक्शंस को हाईलाइट करने के लिए कुछ ऑब्जेक्ट्स बनाता हूँ अभी। सो अभी इसमें क्या है एक सर्कल लेता हूँ। सर्कल लेने के बाद आपको क्या करना है इंटरेक्टिव फिल टूल लेता हूँ, लेके ऐसे आप ड्रैग करो इसको। ड्रैग करके इसको रेडियल बोलता हूँ। रेडियल बोलने के बाद ये जो कलर है, इस ये जो पॉइंट है, इस पॉइंट को अभी मैं क्या करता हूँ एक कलर दे देता हूँ, शेड देता हूँ एक। ओके, ऐसा एक शेड दे दिया मैंने। सो अभी इसको अभी मैं क्या करता हूँ ओके, एक शेड दिया। शेड देने के बाद अभी अभी क्या है, इधर एक स्ट्रिप लेता हूँ ऐसे। स्ट्रिप लेके इसको आपको क्या करना है, शेप टूल से इस पॉइंट को क्लिक करके शिफ्ट के साथ इस कॉर्नर को लेता हूँ। अभी क्लिक करके आप इधर ड्रैग करो तो ये कर्व बन रहा है, तो इसको कन्वर्ट टू कर्व करता हूँ। कन्वर्ट टू कर्व करने के बाद इधर इसको राइट क्लिक करना है, टू कर्व बोलता हूँ। टू कर्व बोलने के बाद ऐसे ड्रैग करता हूँ। अभी इसको भी आप सिलेक्ट करो, सिलेक्ट करके राइट क्लिक करो, राइट क्लिक करके टू कर्व बोलता हूँ। इस पॉइंट को भी ऐसे कर्व कर लो आप। कर्व करने के बाद अगर इसको थोड़ा थिकनेस कम कर लेता हूँ, तो इतना करके अभी मैं क्या करता हूँ, थोड़ा साइज भी छोटा कर लेता हूँ थोड़ा। ओके, इतना लेने के बाद अभी इसको और इसको सिलेक्ट करके सी बोलता हूँ। सी बोलने से विड्थ में सेंटर हो गया। इसको थोड़ा ऐसा ऊपर लेता हूँ, ऐसे सी बोलता हूँ। सो अभी इसको और एक बार आप क्लिक करो, क्लिक करके इसका जो पॉइंट पॉइंट आता है, इस पॉइंट पॉइंट को इस सर्कल के बीच में रखता हूँ। रख के आपको क्या करना है, कंट्रोल के साथ ऐसे लेता हूँ। अराउंड एक थर्टी डिग्री रोटेट करने के बाद कंट्रोल आर करता हूँ तो रिपीट हो रहा है। ओके, अभी इन सबको सिलेक्ट करो, बाहर का सर्कल छोड़ के सिलेक्ट करना है। इसको थोड़ा डार्क शेड देता हूँ। देने के बाद इसको आप क्या करो, वेल्ड भी कर सकते हैं, सिंगल ऑब्जेक्ट हो जाएगा। सो ट्रांसपेरेंसी टूल लेके इसको यूनिफॉर्म बोलता हूँ। यूनिफॉर्म बोलने से क्या होता है, थोड़ा लाइट में आता है। सो यूनिफॉर्म बोलने के बाद अभी और एक, एक सर्कल लेता हूँ, लेके इन दोनों को आप क्या करो, ई एंड सी बोलो, सेंटर हो गया। तो इसको एक ब्लैक शेड देता हूँ। सो ब्लैक शेड देने के बाद इसको और थोड़ा ऐसा बड़ा कर लेता हूँ कि आपको जितना चाहिए उतना आप साइज चेंज कर लो। करने के बाद अभी क्या है, और एक एक इधर एक सर्कल लेता हूँ जिसे रिफ्लेक्शन दिखना चाहिए। तो अभी इसको क्या है, थोड़ा छोटा कर लो आप। सो इसको एक वाइट शेड देता हूँ, वाइट कलर देता हूँ। अभी इसको भी आप क्या करो, और एक एक इधर सर्कल लेता हूँ, लेके इसको और थोड़ा छोटा कर लेता हूँ ऐसे। सो ये भी वाइट है। अभी इन दोनों का आउटलाइन निकाल देता हूँ ऐसे, राइट क्लिक करने से आउटलाइन निकल जाएगा। अभी इन सबको सेलेक्ट करके इसका आउटलाइन आप निकाल दो ऐसे, राइट क्लिक करता हूँ तो आउटलाइन रिमूव हो गया। ओके, ये आपको समझ में आ रहा है। अभी इसको क्या है, इसको और इसको सेलेक्ट करके ई एंड सी बोलता हूँ तो ये देखो अभी सेंटर में आ गया। तो इस तरह क्या है, अभी समझो इसको आप इधर हाईलाइट करके आप बोल सकते हैं, इधर कुछ आप टाइप कर सकते हैं, आँख को ये इफेक्ट नहीं होता है करके आप बोल सकते हैं। ओके, इसी तरह आपको क्या है, अभी इसी तरह क्या है, इधर एक और एक एक लेता हूँ। अभी समझो मुझे अभी सोलार पैनल बनाना है, तो अभी एक ऐसे एक स्ट्रिप लेता हूँ, ऐसे एक बॉक्स लिया मैंने। सो इसको एक स्ट्रिप ले लो। स्ट्रिप लेके यूजुअली क्या है, जो भी मैं अभी इसमें बता रहा हूँ उसमें टूल का यूसेज कैसे हो रहा है उसको समझना ज़रूरी है। सो अभी एक स्ट्रिप लेता हूँ, स्ट्रिप लेके इसको और इसको क्या करो आप, एल बोलो तो लेफ्ट में आ गया। इसको और एक एक डुप्लीकेट करके इसको आर बोलता हूँ तो राइट में आ गया। तो अभी क्या है, इन दोनों को क्या है, ब्लेंड टूल लेता हूँ। ब्लेंड टूल लेके इसको क्लिक करके ऐसे ड्रैग करता हूँ, इस पॉइंट पे आने के बाद छोड़ देता हूँ। अभी देखो इसमें क्या है, कुछ स्ट्रिप्स अभी एक फोर बोलता हूँ तो देखो अभी फोर हुआ, नहीं तो थ्री बोल देता हूँ। तो इतना होने के बाद सो इसको क्या है, ऐसे शिफ्ट के साथ थोड़ा अंदर लेता हूँ ऐसे।
अभी इन सबको सिलेक्ट करके आप इसको पहले आप कंट्रोल किए बोलो तो ब्रेक होता है। ब्रेक करने के बाद ही आप इसके साथ बैक माइनस फ्रंट कर सकते हैं। अभी देखो आ गया। सो इन सबको सिलेक्ट करके बैक माइनस फ्रंट करना है। तो देखो अभी कट हो गया। अभी इतना होने के बाद अभी क्या है, इसको एक बाहर से एक बॉक्स लेता हूँ, ऐसे ऐसे एक बॉक्स ले लेता हूँ। सो बॉक्स लेने के बाद अभी क्या है, इसको पेज डाउन करता हूँ तो नीचे आ गया हूँ। अभी इसको सिलेक्ट करके इसको एक ब्लैक शेड देता हूँ। अभी इन सबको सिलेक्ट करके एक बार आप क्या करो और एक बार आप क्लिक करो, क्लिक करके ऐसे स्क्यू कर लेता हूँ। देखो अभी ऐसे स्क्यू हो गया। स्क्यू करने के बाद इसको कंट्रोल जी बोलता हूँ तो ग्रुप हो गया। सो इसका जो आउटलाइन है, आउटलाइन थिकनेस थोड़ा बड़ा कर लेता हूँ और अभी समझो एक टू पॉइंट कर लिया मैंने। सो अभी इसको अभी मैं क्या करता हूँ, ऐसे एक लाइन लेता हूँ इधर से, इस पॉइंट से इधर तक ऐसे एक लाइन लेता हूँ। लाइन लेने के बाद इसी पॉइंट पे और एक बार आप क्लिक करो, फ्री हैंड टूल से इधर क्लिक करके कंट्रोल के साथ ऐसे लेता हूँ। लेके अभी मुझे क्या करना है, ये अलग लेयर लाइन बना हुआ है। सो अभी इसको एक सर्कल लेता हूँ। सर्कल लेके आप क्या करो, इस सर्कल को सिलेक्ट करके इसका जो बीच में जो नोड करके आ रहा है इसको इस नोड के साथ ऐसे स्नैप कर लेता हूँ। स्नैप करके एक ब्लैक शेड देता हूँ। ओके, ये आपको समझ में आ रहा है। इसको और एक एक ऐसे लेता हूँ, राइट क्लिक करता हूँ, इसका फिल निकाल देता हूँ। क्रॉस मार्क को क्लिक करने से फिल रिमूव हो जाएगा। शेप टूल लेना है, जैसे ही इस नोड पे आता हूँ तो इसको हम ओपन कर सकते हैं ऐसे। सो इसको क्या है, कंट्रोल के साथ इस तरफ लेता हूँ, इतने डिस्टेंस तक लेता हूँ। इसको क्या करो आप, कंट्रोल के साथ फिर से इस तरफ आप घुमा लो। देखो अभी ऐसा आ गया। तो इसका भी लाइन थिकनेस थोड़ा बड़ा कर लेता हूँ मैं। इन सबको आप सेलेक्ट करो, सेलेक्ट करके अभी क्या है, लाइन थिकनेस थोड़ा बड़ा कर लेता हूँ। देखो अभी ये समझ में आ रहा है आपको। अभी इसको क्या है, फिर से एक सर्कल ले लो आप, कंट्रोल के साथ लेना है, लेके इस पॉइंट को इधर लगाता हूँ। देखो अभी कंट्रोल के साथ सर्कल को लेने के बाद इस नोड को ऐसे लेके इस बॉक्स का जो कॉर्नर है इस पे स्नैप कर दिया मैंने। स्नैप करने के बाद अभी क्या है, फिर से इसको कंट्रोल के साथ ऐसे लेता हूँ। देखो अभी इधर बाहर तक ले रहा हूँ, इधर भी क्या है ऐसे ले लेता हूँ, ऐसे बाहर तक लिया मैंने। सो अभी आप क्या करो, एक लाइन लेता हूँ, ऐसे एक लाइन लिया मैंने। लाइन लेके इसको और इसको सिलेक्ट करके सी बोलता हूँ तो विड्थ में सेंटर हो गया। सो इसको और एक बार क्लिक करो, क्लिक करें इसका पॉइंट पॉइंट फिर से इस पॉइंट पे लाता हूँ। लाने के बाद आपको क्या है, इधर से स्टार्ट करता हूँ। ओके, इधर से मैंने इधर छोड़ दिया पहले, इसको कंट्रोल के साथ ऐसे लेता हूँ तो राइट क्लिक करता हूँ। अभी कंट्रोल आर बोलो आप, तो देखो अभी ऐसे क्या है, सन जैसा आपको हाईलाइट कर सकते हैं ऐसा करके। सो अभी इन सबको सिलेक्ट करके इसका जो आउटलाइन है, आउटलाइन थिकनेस फिर से क्या है थोड़ा बड़ा कर लेता हूँ। देखो अभी ये आपको समझ में आ रहा है। अभी इन सबको सिलेक्ट करके कंट्रोल जी बोलता हूँ। इसको थोड़ा छोटा कर लो आप, छोटा करके अभी देखो जैसे ही मैं छोटा कर रहा हूँ तो ये थिकनेस बहुत ज़्यादा हो रहा है। देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी इसको मैं क्या करता हूँ, छोटा करने से पहले आपको क्या करना है, अभी ये पूरा सिलेक्टेड है, इसका लाइन अभी देखो पेन में आता हूँ, पेन में आके आउटलाइन पेन में आना है। आउटलाइन पेन में आने के बाद आपको क्या है, अभी स्केल विथ इमेज करके है, इसको एक्टिव रख के ओके बोलना है। अभी ग्रुप है ये, अभी देखो मैं छोटा करता हूँ तो ऐसा लाइन थिकनेस क्या है, अपने आप उसके रेशियो के हिसाब से वो छोटा हो रहा है। अभी इसको और इसको क्या है, ई एंड सी बोल दो तो सेंटर में आ गया। देखो भी इस तरह क्या है, कौन सा भी चीज़ आपको हाईलाइट करके उस टॉर्च के बारे में दिखाना है तो ऐसे आप दिखा सकते हैं। ओके, ये आपको समझ में आ गया। इस तरह अलग अलग डिज़ाइन आप बना सकते हैं और भी बहुत सारे बना सकते हैं, लेकिन अभी के लिए क्या है इतने ही बता रहा हूँ मैं। सो अभी इसको क्या है, ऐसे कंट्रोल जी बोलता हूँ। कंट्रोल जी बोलने के बाद इधर क्या है, इस बॉक्स पे इधर लाके इधर रख देता हूँ। ओके, ये आपको समझ में आ रहा है। अभी देखो इस तरह आप बना सकते हैं। ओके, इसी तरह क्या है, अभी समझो ऐसे ही मैं डेमो ऐसे ऐसे ही कुछ ज़्यादा स्टेप्स रख के मैं आपको दिखा देता हूँ। सो अभी देखो ऐसे कुछ हाईलाइट करने के लिए इस तरह क्या है, आप कंट्रोल के साथ लेता हूँ, लेके ऐसे राइट क्लिक किया मैंने, कंट्रोल के साथ इधर लेता हूँ। लेने के बाद माउस को क्या है ऐसे राइट क्लिक करता हूँ, कंट्रोल आर बोलता हूँ तो रिपीट हो जाएगा। देखो अभी इस तरह क्या है आप हाईलाइट कर सकते हैं, ये आपको समझ में आ गया। अभी इसको भी क्या है ऐसे एक शेड दे देता हूँ, थोड़ी देर तक होल्ड करके ऐसे डार्क शेड दे देता हूँ। ओके, ये आपको समझ में आ गया। इसको आप फिर सेपरेशन वगैरह कर सकते हैं। वो सेपरेशन वगैरह कैसे करना है उसके बारे में पहले भी एक बॉक्स का वीडियो मैंने दिया हुआ है, उसमें उसके बारे में डिटेल्स में बताया हुआ है, उसको आप फॉलो कर सकते हैं। उस वीडियो को मैं एंड स्क्रीन में भी देता हूँ और उसका डाई कैसे बनाना है उसके बारे में भी मैंने उसमें बताया हुआ है, उस वीडियो को आप फॉलो कर सकते हैं। अगर ये करते वक्त आपको कुछ डाउट्स वगैरह है तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। हमारे साथ जुड़े रहने के लिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप लोगों का धन्यवाद।